नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Sameer Singh Garden में। जैसा कि आप जानते हैं कि हरियाली की बातें हम इस चैनल में करते हैं, तो आप ये देखिए कि ये जो सेटअप देख रहे हैं यहाँ पे हमारी सारी सीडलिंग्स तैयार होती हैं। आप देख सकते हैं कि अभी भी सीडलिंग्स हैं और सीडलिंग्स तैयार होती हैं, कटिंग्स तैयार होती हैं। बरसात के दिनों के लिए हमने जो है ये कुछ हाफ हिस्से में शेड बनाया हुआ है जिसमें से लाइट तो आ सकती है लेकिन बारिश की बूंदें नहीं आ सकती। तो आपने छत का garden देखा, ये हमारा जो है प्लांटेशन का जो सीडलिंग तैयार करने की जगह देखी, मदर प्लांट्स की जगह देख ली। अब हमने जो तीसरा सेटअप किया है या चौथा सेटअप किया है उसकी तरफ लिए चलते हैं। और वो सेटअप हमने अभी रिसेंटली किया है, इसमें ऑल इन वन किया है दोस्तों। ऑल इन वन से मतलब सीधी सीधी बात है, इसमें हमारी सब्जियां भी हैं, फ्रूट्स भी हैं, flowers भी हैं, मेडिसिनल प्लांट्स भी हैं। तो ऑल इन वन का हमने एक ये सेटअप देखिए इतना बड़ा अभी रिसेंटली शुरू किया है, ज़्यादा नहीं हुआ है हमें, इसमें चार से छः महीने ही बीते हैं। तो आप देख सकते हैं, मैं एक एक चीज़ दिखाता हूँ इस साइड से। देखिए जैसे कि ये बेलिया गुलाब यानी कि बेल वाली गुलाब हो गई, और ये तुलसियाँ हैं जो कि मेडिसिनल में आ गई। ये आप देख रहे हैं कुछ पौधे हैं जिनको थैलियों में लगाया गया है। अभी धूप जो है पिछले पंद्रह दिन से नहीं आ रही है। इनमें मैं दिखाऊं, ये छोटे-छोटे देख रहे होंगे तो ये आइसबर्ग लेट्यूस है जो कि बड़े-बड़े होटलों में यूज़ किया जाता है। ये आप देख रहे हैं जो पौधा, ये ओरेगैनो है जो आप पिज़्ज़ा में बहुत टेस्ट लेकर के डाल के खाते हैं। आगे आप देखेंगे ये है थाइम। थाइम की वैरायटी है जो कि बहुत ही सेहतमंद चीज़ होती है और सब्जी में एक अजीब किस्म की खुशबू लेकर के आती है जो कि बहुत ही मनमोहक होती है। ये जो बारीक बारीक है, बहुत सारे लोग इसको धनिया समझते हैं, लेकिन ये दोस्तों धनिया नहीं है, ये है पार्सले। पार्सले है। आगे अगला देखेंगे तो ये सेलरी, सेलरी का दूसरा वर्जन और देखिए, अभी इधर बहुत मोटे-मोटे पत्ते होने चले हैं और थैलियों में लगे हुए हैं। तो ये सब जो है फाइव स्टार सेवन स्टार की चीज़ें हैं जिनको वो लोग यूज़ करते हैं। आम तौर पे लोग इसका नाम तक ही सुनते हैं। तो अब आप भी इनको अपने घरों में लगा सकते हैं और परमानेंटली इसका जो स्वाद लेकर के फाइव स्टार का लुत्फ़ उठा सकते हैं दोस्तों। तो ये सब चीज़ें लग सकती हैं। आगे आप देख सकते हैं कि ये लौकी हमने लगाई और लौकी ने तो अनगिनत फल दिए। अब देखिए यहाँ पर कि कितने फल इसके अंदर हैं, हर टहनी के अंदर, हर गांठ के अंदर आप फ्रूट देख सकते हैं। और इनका साइज़ देखेंगे तो हैरान रहेंगे आप। ये देखिए लौकी का साइज़ देखिए, एक एक लौकी जो है बारह-बारह किलो की लौकी यहाँ पर लगी हुई है, जगह-जगह लगी हुई है। अब इसके पीछे का एक किस्सा सुनाता हूँ मैं, और छोटा सा किस्सा अभी रिसेंटली की बात है। आपने लंबे वाली लौकी देखी, ये गोल वाली लौकी है, तो इसका भी हमने बेल लगाया था और क्या हुआ कि ये लौकी फल नहीं दे रही थी, ये वाली फल दे रही थी। तो एक जीते जागते की बात है, तो इस लौकी के पौधे को मैंने ये बात की कि अगर विद इन अ वीक जो है इसमें फल नहीं आया तो इसको काट के अलग कर देंगे। आप यकीन मानिए इस सर्दी के मौसम में भी आप देख सकते हैं कि ये गोल वाली लौकी, लौकी और लौकी, जिधर देखेंगे लौकी, ये देखिए और भी दिखाता हूँ मैं आपको, ये देख सकते हैं, ये देखिए ये लौकी, ये देखिए लौकी और ये देखिए लौकी। तो लोग कहते हैं कि जी निर्जीव, निर्जीव कैसे? ये भी सुनते हैं, समझते हैं इमोशंस को भी और चीज़ों को भी। तभी देखिए कि बोलने के विद इन अ वीक इनमें इतने फल आ गए, अदरवाइज सर्दी के अंदर मतलब ही नहीं फल आने का होता है। तो इसमें फल नहीं आ रहे थे और इतना बोलने मात्र से जो है देखिए फ्रूटिंग इसके अंदर आ गया। अजीब सी बात है, वैसे यकीन नहीं होता लोगों को, लेकिन मैंने जो फील किया मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर लूँ। इसमें गुलाबों की वैरायटियाँ हैं और बहुत बढ़िया, जैसे कि ताजमहल रोज़ आपने सुना, एफिल टावर, अमेरिकन ब्यूटी और इस तरह से बहुत सारे और भी वैरायटियाँ हैं जो इसमें हमने रोज़ की रखी हुई हैं। आगे हम आ जाते हैं, कुछ सब्जियां जो है वाइट बैंगन हो गए, तो वाइट बैंगन का देखेंगे, इसमें वाइट बैंगन जो है ये लगा हुआ है, काफ़ी हम इसमें से तोड़ चुके हैं और अभी सर्दी की वजह से थोड़ा ये रुक गया है, जिसको एग प्लांट बोलते हैं। इसके साथ ही भरते वाला बैंगन, ये दो चार पौधे हमने लगाए और आप देखें कि हैरान रहेंगे। देखिए इस पौधों में बैंगन देखें, जड़ों में, ये देखिए, तो इतने ब्रिंजल जो है लगे हुए हैं इसके अंदर। आप देख रहे हैं दीवार के साथ साथ पूरा ये लगाया हुआ है और बहुत सारे लोग समझते हैं कि ये जो है मटर है, लेकिन दोस्तों ये मटर नहीं है, ये है स्वीट पी। स्वीट पी का मतलब मीठा मटर, मीठा मटर ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन स्वीट पी का मतलब है फ्लावर है, ये एक किस्म का फ्लावर है जो मटर जैसी बेल है, मटर जैसे ही फूल आएंगे और ये पूरा ऊपर तक चढ़ेगा। उसको चढ़ने के लिए हमने देखिए जाल का इंतजाम किया है और ये इसके ऊपर चढ़ के फूल देगा। अब आप ये सोचते होंगे इसमें क्या खासियत है, लेकिन जो लोग जानते हैं इसके बारे में वो तो अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। इसकी जो खुशबू होती है दोस्तों, मद मस्त कर देने वाली खुशबू। और ये नहीं कि मटर का फूल तो सफ़ेद होता है, वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन इसका फूल सफ़ेद नहीं, इसके रंग बिरंगे होते हैं, कोई गुलाबी है, कोई लाल है, कोई पीला है, कोई सफ़ेद है। इस तरह से फूल इसके पूरे बिखर जाएंगे। तो हमने ये यहाँ तक कर दिया है और ये देखिए इनके जो ये हाथ से हैं, इनको पकड़ना शुरू हो गए हैं, पकड़ करके इसके ऊपर चढ़ जाएंगे। तो ये स्वीट पीस हमने लगाई है और दूसरा मटर भी दिखाऊंगा। साथ ही साथ अब मैंने जैसे कहा कि all in one, all in one में ये देखिए, ये दो आम के पौधे आपको दिख रहे हैं। ये आम वो आम है जो मियाज़ाकी आम कहते हैं। मियाज़ाकी आम आपने देखा होगा, नेट पे सर्च करेंगे, मियाज़ाकी जो है दो लाख रुपए किलो का आम होता है। इसके पौधे दो लगाए गए हैं, आप देख सकते हैं। आगे आप देखिए अल्टीमेट फ्रूटिंग इसमें देख सकते हैं आप। ये देखिए कैसे गुच्छों में, ये एप्पल बेर की वैरायटी है, ये हमने लगाया है और इसमें फ्रूटिंग आप देखेंगे, ये देखिए फ्रूटिंग, गजब की फ्रूटिंग लिए हुए, एक एक मतलब पत्ते कम है और फल ज़्यादा है पूरे पौधे के अंदर, एक ही टहनी अभी पनपी है। और तो और इसमें मैं दिखाऊं कि जो छोटा सा पौधा है इसके अंदर भी आप देख सकते हैं कि फ्रूटिंग है। ये देखिए, ये छोटा सा पौधा है और इसके अंदर भी फ्रूटिंग इसके अंदर आई हुई है। तो आप भी ऐसे मल्टीपर्पज़ एक छोटा सा गार्डन सेट कर सकते हैं। फूल कम, फल कम, सब्जी कम, मेडिसिनल प्लांट। फ्रूट में जैसे कि मौसम्बी हो गई, मौसम्बी लगा दी, लीची लगा दिया, और इसके साथ आप देखिए मेडिसिनल में ये रोज़मेरी कितना खूबसूरत देखिए इसके अंदर, इसकी खुशबू तो आहा महसूस करने लायक होती है। और साथ ही एंटी एजिंग है, एंटीऑक्सीडेंट है, तो इसका इस्तेमाल आप सब्जी में कर सकते हैं, काढ़े में कर सकते हैं, चाय में कर सकते हैं, दूध में कर सकते हैं, कहीं भी कर सकते हैं और अपने आप को फिट रख सकते हैं। ये बारहमासी आम कहते हैं कि गलत है। देखिए बारहमासी आम का नमूना देखिए, कितना फल बारहमासी आम में आया हुआ है। सर्दी है, रुक गया है ये, अभी ग्रोथ इनकी रुक गई है। और बाकी जो बचे हुए हैं इन सभी में भी फूल आने की शुरुआत हो चुकी है। जैसे गर्माइश पड़ेगी वैसे ये फूल फलीभूत हो जाएंगे। किनारे किनारे में चीकू लगा दिया है। तो ये देखिए फ्रूट के प्लांट हो गए। अब आगे देखिए मटर और स्वीट पी में क्या डिफरेंस है। जो हम खाते हैं मटर, उसमें और स्वीट पीस के अंदर डिफरेंस आप ये देखिए, ये तो आपको स्वीट पी है, और ये देखिए ये जो हम मटर खाते हैं घर में, हमारी सब्जी वाली मटर, तो वहाँ दिखाओ डिफरेंस आप देख सकते हैं कि इनके पत्तों में थोड़ा डिफरेंस है। इसके फूल सफ़ेद हैं और ये देखिए मटर लगने शुरू हो गए हैं हमारे। ये देखिए, ये देख सकते हैं मटर लगने शुरू हो गए हैं। इनके लिए भी हमने क्या किया है, इस तरह का जाल का दीवार पे प्रबंध किया है। अक्सर क्या होता है दोस्तों कि मटर जब नीचे लगाते हैं, बारिश हो जाए या नीचे गिर जाए, क्योंकि इनमें क्रीपर्स टाइप होता है, तो फ्रूटिंग जो है नीचे जाके सड़ जाती है। लेकिन जो हमने ये सिस्टम दे दिया है, देखिए इन्होंने इसको कैसे पकड़ लिया है, पकड़ करके और इसके थ्रू चलेंगे, हमारे को फ्रूटिंग जो है वो बहुत बढ़िया साफ़ सुथरी फ्रूटिंग मिल जाएगी। साथ ही साथ आप देख सकते हैं पीले फूलों का अंबर, यानी कि कहते हैं बसंत के समय जो है खेत पीले रंग से रंग जाता है। तो बसंत तो अभी आ, मेरे ख्याल से जो है चौदह फरवरी को है, इस बार अभी समय है। लेकिन ये जो आप देख रहे हैं पीले फूल, ये कोई फूल नहीं, ये दोस्तों सरसों है। सरसों यानी कि मस्टर्ड, उसका एक सिंगल पौधा है। आप देखिए सिंगल पौधा है, इसकी एक पिंचिंग करके, क्योंकि पिंचिंग इसलिए कि जब ये सिंगल पौधा होता है तो उसके ऊपर का हिस्सा तोड़ करके साग में इस्तेमाल कर लेते हैं। और इसका जो फूल है वो फल में कन्वर्ट हो रहा है। आप देखिए ये फल में कन्वर्ट हो रहा है। अब एक बीज से जो है यहाँ पर हज़ारों बीज तैयार हो जाएगा सरसों का। और फूल का लुक तो आप देख ही सकते हैं कि कितना बढ़िया इस मॉर्निंग में, सुबह में दिखाई दे रहा है। सब्जियों में देखिए, ये मेथी है, लेकिन इसको बहुत सारे लोग जो नहीं जानते कहते हैं कि ये जंगल है। मेथी उसी को मानते हैं जो अपनी घर में देसी मेथी होती है। तो ये मेथी जो है दोस्तों, ये है कसूरी मेथी। आपने पैकेट लिया होगा मार्केट से, एमडीएच का या किसी का भी, तो वो सूखी हुई मेथी होती है जो उसके अंदर, और हर चीज़ में डलता है। इसके बाद खुशबू बहुत ज़बरदस्त आती है। तो वो ये कसूरी मेथी है, इसको आप सुखा करके और इस्तेमाल कर सकते हैं पूरे साल। पराठे में, सब्जी में, छौंक में, दाल में, कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये दो क्यारी हमने लगाई और लगभग लगभग चार से पाँच कटिंग इसकी ले चुके हैं दोस्तों। और कटिंग के बाद ये देखिए फिर से तैयार है। और एंड में क्या होगा, जब फरवरी के अंदर लास्ट कटिंग लेंगे, इसके बाद इसके अंदर इस तरह की फ्लावरिंग आ जाएगी, इस तरह की फ्लावरिंग आएगी और उसमें सीड बन जाएगा। ये हमने कुछ अभी रिसेंटली लगाई है गोभी, गोभी यानी कि कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर कौन सी? ये है पर्पल कॉलीफ्लावर, इसके पत्तों से आपको पता लग रहा होगा। अगला हमने लगाया धनिया, ये देसी धनिया है। देखिए देसी धनिया की पहचान इस तरह के पत्ते आते हैं, जो बड़े हो गए, एक छोड़ दिया था। और इसकी सूंघेंगे या घर में काटेंगे देसी धनिया तो पूरे घर के अंदर इसका एक अरोमा जो है, मन को भूख जगाने वाला अरोमा होता है इसके अंदर, वो पूरे घर के अंदर आपके फैलेगा। तो ये धनिया भी जो है हम लगभग सितंबर में हमने बो दिया था और सितंबर से अब देखिए जनवरी आ चुकी है और ये हम काटते जा रहे हैं, ये होता जा रहा है। देखिए ये अभी रिसेंटली काटा है तो नीचे से फुटाव आ गया। ये देखिए पहले काट चुके हैं तो इसमें से फुटाव आ गया, तो ये काटते जा रहे हैं, चलता जा रहा है। तो एक बार सितंबर में धनिया बो करके और ये फरवरी तक एक ही धनिया आपका चल सकता है। तो इस तरह से हमने ये सब्जियां ले ली। अगला देखिए, अगला है बीट रूट। बीट रूट बोलें या चुकंदर बोलिए, बिल्कुल ताज़ा बीट रूट आप देख सकते हैं कि हमने ये दो चार लाइनें बो दी, काफ़ी हमने इसमें से खा लिया है। और ये जो आप देख रहे हैं ये जायंट बीट रूट बनेगा हमारा। और पिछली बार जो है आपको यकीन ना हो लेकिन हमारे चैनल पे डला हुआ है 10 किलो 360 ग्राम का एक ही बीट रूट उगाया और उसी की तैयारी हमारी इस बार भी चल रही है। आप देख सकते हैं कि ये सिंगल बीट रूट है, इसमें हमने खाद डाल दिया जो हमारा लीफ कंपोस्ट होता है और इसके चारों साइड जड़ को ढक दिया। देखिए अभी से ही इसकी ग्रोथ, इसके पत्तों से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नॉर्मल जो है वो और इनको जो अलग से दिया है वो कितना बड़ा होने वाला है। चने का साग, चने का साग जल्दी मिलता नहीं है, मिलता है तो बहुत इनसिक्योर होता है। इनसिक्योर का मतलब क्या है कि केमिकल और पेस्टिसाइड का पूरा समावेश होता है, क्योंकि आपने देखा नहीं। तो अगर ओरिजिनल खाना है तो ये देखिए छोटी सी क्यारी हमने चने के साग की लगा दी, यानी कि चना जो घर में होता है वो बो दिया है, आप देख सकते हैं। और इसमें हम तीन कटिंग ले चुके हैं। कटिंग देखिए, ये तीन कटिंग ले चुके हैं। अब चौथी पांचवी कटिंग और ले सकते हैं, दो कटिंग। दो कटिंग लेने के बाद इसको छोड़ देंगे और इसमें फिर छोलिया, जो हरा छोलिया है वो बन जाएगा दोस्तों। तो देखिए एक छोटे से एरिया में भी आप इन सब चीज़ों का इस्तेमाल अच्छे से कर सकते हैं। टमाटर टमाटर ने तो इस बार आँसू निकलवा दिए सभी के, क्योंकि दो सौ ढाई सौ रुपये किलो तक भी गया और अभी सीज़न में भी अच्छा खासा महँगा टमाटर चल रहा था, पचास साठ रुपये, सत्तर रुपये, अस्सी रुपये तक टमाटर चल रहा था। तो ऐसे में देखिए कुछ टमाटर के पौधे हमने लगा लिए हैं और आप देखेंगे इसके अंदर अल्टीमेट फ्रूटिंग है। देखिए फ्रूटिंग देखिए आप, एक एक गुच्छे के अंदर चार चार पाँच पाँच सात सात दस दस टमाटर तक भी लगे हुए हैं। तो ये हमने चंद पौधे लगा दिए। लेकिन क्या है, टमाटर भी एक ऐसी चीज़ है कि अगर ज़मीन पे पड़ा रहेगा और ज़मीन में हम पानी देंगे या गीलापन, जैसे कि इस टाइम धुंध पड़ रही है, धूप नहीं निकल रही है, तो टमाटर हो जाता है ख़राब दोस्तों। तो इसके लिए हमने क्या किया है, देखिए ऊपर ये गाड़ के इधर दीवार में करके तार बांधी और उसके साथ ये जूट की रस्सी या सुतली होती है, इसको लेके इसको लपेटते जा रहे हैं। ये ऐसे देखिए, ऐसे लपेटेंगे और ये जो है ऊपर ऊपर चढ़ता जाएगा। और अभी से लेके, कहने का मतलब अभी फल जो दे रहा है, यानी कि अक्टूबर से लेकर के अप्रैल तक, अप्रैल में भी बढ़िया फ्रूटिंग देगा। देखिए जिस हिसाब से आपके पौधे नज़र आ रहे हैं, ऊपर बढ़ते नज़र आ रहे हैं, हरा भरा बिल्कुल, तो ये फ्रूटिंग चलती रहेगी। और ये टमाटर रुला नहीं पाएगा क्योंकि घर का टमाटर है, जब मर्जी आप तोड़ें, दो चाहिए चार चाहिए, आप इसका इस्तेमाल भरपूर कर सकते हैं। और कोई देखने कहने की बात नहीं, एक एक पौधे में इतना इतना फल है। ये देखिए फल ही फल है इसके अंदर, अंदाज़ा हर कोई पौधा ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर फल ना लगा हो, तो पूरा फलों से है। और यही जो है आप क्या आपके पड़ोसियों को भी, आपके जो और नज़दीकी लोग हैं उनके लिए भी सफिशेंट हो जाता है। कुछ एक पौधे लगाए, हम गिनती करके बता देते हैं आपको। ये दो चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस और उधर पाँच होंगे, लगभग पच्चीस तीस पौधे हमने लगा दिए हैं। तो ये हो गया। अब आगे देखते हैं हम, ये देखिए पालक। अब पालक में भी मैं डिफरेंस दिखा रहा हूँ दोस्तों। पालक का क्या है कि ये पालक मार्केट में आपने इतने बड़े-बड़े देखे होंगे, लेकिन ये देखिए ये प्योर, इसको हमने कोई खाद नहीं दिया, एज इट इज़ चला आ रहा है ज़मीन में। और आगे हमने क्या किया, इसका देखिए पत्तों का साइज आप देख सकते हैं। ये देखिए ये पालक, आप कहेंगे पालक है, देखिए मेरा हाथ कहाँ खड़ा होता है, देखिए। तो इसके पालक के जो ये दिख रहे हैं आप, इतने एरिया में हमने क्या कर दिया था, जो हमारा लीफ कंपोस्ट पूरी तरह से बैक्टीरिया में बना होता है, उसका यूज़ हमने इतने एरिया में कर दिया। तो उसका नतीजा आप देख सकते हैं कि पालक नहीं, ये लग रहा है जैसे केले के पत्ते हों। ये देखिए ये पालक के पत्ते और ये फोने देखिए। आमतौर पे पालक क्या होता है ये देख सकते हैं, ये पूरा ही ढक देगा। इतने इतने बड़े पालक के पत्ते हुए और टेस्ट भी ऐसा कि पता लगता है कि हाँ पालक यानी कि स्पिनच खा रहे हैं। हम पराठे में खाएं या साग के रूप में खाएं या पकोड़े के रूप में खाएं, पूरा टेस्ट देता है दोस्तों। तो ये सब चीज़ें हमारे एक छोटे से इस एरिए में हो गई है। इस एरिए का क्षेत्रफल यानी कि डायमेंशन बताऊं तो 45 बाय 48, यानी कहने का मतलब 250 स्क्वायर यार्ड का ये जगह है और इसके अंदर इतना है। आगे आप देख सकते हैं ये तरह तरह की जो क्रिसेंथेमम है इनके मदर प्लांट्स हमने लगाए हैं ताकि आगे इसको बढ़ा करके इसकी कटिंग लें। बहुत बढ़िया बढ़िया वैरायटी है जिनको हमने यहाँ पे समाहित किया है। और ये साइड का एरिया देख रहे हैं, इसमें हमने डेलिया के जो कटिंग थी उनको तो लगाई थी, साथ में जो है इनके मदर प्लांट्स की तैयारी भी चल रही है। अब ये देखिए टमाटर की छटाई आपने देखा, नीचे से बिल्कुल पत्ते नहीं हैं, ख़त्म कर दिया है। उसकी जो कटिंग निकली है उन कटिंग्स को हमने यहाँ पे लगाया है और इसमें क्या होगा कि कुछ दिनों में इसकी रूटिंग हो जाएगी। रूटिंग हो जाएगी, थोड़ा सा मौसम सही होता है तो ये जो है कलमी टमाटर हो जाएगा और हम इसको दोबारा से लगा करके छोटे में ही बढ़िया अच्छा फल ले सकते हैं। तो उस कटिंग को भी हमने वेस्ट नहीं किया है दोस्तों। अब धनिया की बात करें तो आप धनिया गमले में एक, एक सिंगल धनिया का पौधा एक लगाया है और उसमें देखिए आप कि एक सिंगल आठ इंची के गमले में धनिया लगा करके भी उसके पत्ते तोड़ करके आप एक दो लोग हैं तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं बहुत अच्छे से। ये फिर फूलों की वैरायटी आ गई। ये हमारे लिलियम और ओरिएंटल लिली है। ये आपका नरगिस डैफोडिल है जिनको हमने इनमें लगा लिया है। तो जैसे कि मैंने बताया कि ऑल इन वन का ये कॉन्सेप्ट शुरू किया है जिसमें फूल भी, फल भी, सब्जी भी और औषधीय पौधे भी मौजूद हैं। ये सब चीज़ें हैं। अब मैं यहाँ पर लेकर के आया हूँ इसी के बीच में ये देखिए गुंबद सा बनाया हुआ है। अब आपने ये देखा होगा कि जगह-जगह मैंने फूल का इस्तेमाल किया है। इसका कारण क्या है? अक्सर ये होता है कि फसल यील्ड कम आती है, फल आता है फूल में कन्वर्ट होता है लेकिन फ्रूट में कन्वर्ट नहीं हो पाता। जैसे कि आपने लौकी में देखा, बहुत सारे लोगों की शिकायत रहती है। रीज़न क्या होता है उसका? पॉलिनेशन, मेल फीमेल पार्ट का मिलना ज़रूरी होता है और वो अपने आप नहीं मिलता। उसके लिए मधुमक्खी, तितली और भी बहुत सारे मधुमक्खी की जैसे उड़ने वाले जो चीज़ कीट्स हैं वो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। लेकिन वो क्या है, आते नहीं आजकल। वो आते हैं फूलों पे, फूल उनको अट्रैक्ट करता है। फूलों के अंदर देखिए क्या होता है, पॉलन ग्रेन्स होता है जो उनका मुख्य भोजन होता है। तो पॉलन ग्रेन्स यानी कि परागकण उसके लिए आते हैं और ये अपने पैरों में इकट्ठा करते हैं। तो एक फूल से दूसरे फूल पे जब जाते हैं तो वो मेल फीमेल पार्ट को मिला देते हैं। ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है, आप कहीं भी कोई भी मतलब सब्जी उगाते हैं, फल उगाते हैं, वहाँ पे फूलों का ज़रूर रखिए जमावड़ा, चाहे 10-20 पौधे लगाएं, तो वो रहने से क्या होगा कि जो ये मधुमक्खियां हैं, इस तरह के इंसेक्ट हैं, वो अट्रैक्ट होंगे और वो वहाँ पे पॉलन ग्रेन्स के लिए आएंगे, एक फूल से दूसरे फूल जाएंगे, तो उनका पॉलिनेशन का प्रोसेस जो है प्रॉपर हो जाएगा। उसके साथ ही इनको जो ज़्यादा अट्रैक्ट करता है वो मैं बताता हूँ आपको। ये देखिए, इनको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करने के लिए इस तरह के मेडिसिनल प्लांट होते हैं, जैसे कि तुलसी पे भी होता है, लेकिन तुलसी से ज़्यादा ये हमारा क्या है, लॉन्ग बेजिल है, बेजिल टाइप के हैं 4-5 किस्में या 9 किस्म के बेजिल हमारे पास। तो उसमें जो है इसके ऊपर ये ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। इसमें मेडिसिनल वैल्यू होती है, वो हमसे ज़्यादा उन इंसेक्ट्स को पता है कि इसमें मेडिसिनल वैल्यू है, इसका एक्सट्रैक्ट ज़रूर लेना है, तो इस पर काफ़ी अट्रैक्ट होते हैं। तो आप ये भी लगा करके अपने प्रोडक्शन को, अपने यील्ड को बढ़ा सकते हैं दोस्तों। तो कहीं भी कोई भी चीज़ लगाइए, कुछ फूल के पौधे ज़रूर रखिए। ये मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि काफ़ी लोगों को मैंने देखा, कहते नहीं नहीं फूल की कोई ज़रूरत नहीं है, फूल नहीं चाहिए हमें, हमें तो सिर्फ सब्जी लगानी है। लेकिन फूल क्या है, लगाइए, लगाएंगे थोड़ा बहुत भी, तभी जो है आपको सब्जियों की यील्ड अच्छी मिलेगी। नहीं तो बेल होता है, फूल आता है, फल में कन्वर्ट नहीं होता है। उसका एक बड़ा रीज़न ये भी रहता है। तो दोस्तों कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और गुलदाउदी की कुछ वैरायटियाँ और देखिए, जिसको बोलते हैं स्पाइडर या स्पार्कल गुलदाउदी जो है, आप देख सकते हैं क्रिसेंथेमम स्पार्कल की तरह। तो इस तरह से ये सभी चीज़ें एक में संभव है, आप भी कर सकते हैं। किसी तरह की जानकारी के लिए हमारा WhatsApp number triple nine six nine two eight five one seven पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।